Hey everyone, welcome back to the accountancy class. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो, जैसे कि आपको पता है कि change in profit sharing ratio हमारा कंप्लीट हो चुका है। हमने admission of a partner start कर दिया, राइट। लेकिन मैंने आपको कहा था कि हम सारे चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सारे और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। तो आज हम क्या करने वाले हैं, Change in PSR के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करेंगे। उससे क्या होगा, एक तो हमारी रिवीजन हो जाएगी जब हम एमसीक्यूज़ को सॉल्व करेंगे। एमसीक्यूज़ मैंने सारे कॉन्सेप्ट से लिए हैं, ठीक है। एमसीक्यूज़ ऐसे डिज़ाइन हुए हैं कि भाई ऑलमोस्ट आपका पूरा चैप्टर ही कवर हो जाए। तो हम एक एक कॉन्सेप्ट को रिवाइज भी करते चलेंगे और एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस भी करते चलेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम्स में एमसीक्यूज़ भी तो आने वाले हैं, राइट। सो देर किस बात की, फटाफट से आज की क्लास शुरू कर। ओके, देखो फर्स्ट एमसीक्यू हमारा क्या है, D E and F, they are partners sharing profits and losses in the ratio of one is to two is to one, ठीक है। D sacrifices one fifth of his share. यहाँ पे इंपॉर्टेंट वर्ड क्या है दोस्तों, of, of his share, and E sacrifices one fourth of his share in favour of F, ठीक है। What will be the new P S R? अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से मेरी बात सुनो। देखो क्या हुआ, डी ने सेक्रीफाइस किया कितना, अपने शेयर का वन फिफ्थ। तो सबसे पहले आप ये निकालोगे कि डी का सेक्रीफाइसिंग शेयर कितना आ रहा है, डी का सेक्रीफाइसिंग शेयर कितना है, one fifth of share, one fifth, और उसका शेयर कितना है, उसका शेयर है वन अपॉन फोर। तो इसका मतलब डी ने वन अपॉन ट्वेंटी सेक्रीफाइस किया है। इतनी हमें समझ में आता है। अब ये वन अपॉन ट्वेंटी डी ने जो बलिदान दिया है, जो सेक्रीफाइस किया है, ये शेयर किसके पास चला गया, एफ के पास, लिखा हुआ ना, इन फेवर ऑफ एफ, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, ई ने भी सेक्रीफाइस किया one fourth of his share, अपने शेयर का वन फोर्थ, ठीक है। ई का सेक्रीफाइसिंग शेयर कितना है, वन फोर्थ, और उसका शेयर कितना था, टू फोर्थ। तो वन फोर्थ का टू फोर्थ उसने सेक्रीफाइस किया, which is two upon sixteen, two upon sixteen. ये भी उसने किसको दिया, एफ को दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपसे पूछा गया न्यू पी एस आर, ठीक है। देखो एक ही करके निकालते हैं। सबसे पहले अगर मैं डी का न्यू शेयर निकालूंगा कि डी का न्यू शेयर क्या है, तो आप क्या बोलोगे कि भाई पुराना शेयर वन अपॉन फोर था, ओके, और उसने वन अपॉन ट्वेंटी का बलिदान दे दिया, तो माइनस वन अपॉन ट्वेंटी। आपने एल सी एम लिया ट्वेंटी का, five minus one, four upon twenty, कितना आ रहा है, फोर अपॉन ट्वेंटी। तो डी का कितना आ चुका है, four upon twenty new share, ठीक है। मैं यहाँ पे नीचे सॉल्व कर लेता हूँ। अगर मैं ई का निकालूंगा दोस्तों, ई का शेयर पहले कितना था, टू अपॉन फोर, उसने सेक्रीफाइस कितना किया दोस्तों, सेक्रीफाइस किया टू अपॉन सिक्सटीन, ठीक है। आप एल सी एम ले सकते हो सिक्सटीन का ही, ठीक है। Eight minus two, six upon sixteen, इसका शेयर कितना आ रहा है, सिक्स अपॉन सिक्सटीन। चलो ठीक है। अब बात आती है एफ की। देखो एफ तो सबसे मजे में है, उसका शेयर पहले कितना था, वन अपॉन फोर, और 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 उसने डी से कितना लिया, डी ने अपने शेयर में से उसको कितना दिया था, वन अपॉन ट्वेंटी, है ना, तो हमने वन अपॉन ट्वेंटी इसमें ऐड कर दिया। ई ने अपने शेयर में से कितना दिया, टू अपॉन सिक्सटीन, तो टू अपॉन सिक्सटीन भी आपने ऐड कर दिया, राइट, ठीक है। एल सी एम अगर इसका लेना चाहोगे तो कितना आएगा, I guess eighty, राइट। ये आया twenty, okay, twenty four four, right, sixteen five two ten, तो this is thirty four upon eighty. कितना आ रहा है? Thirty four upon eighty. क्या मेरी बात समझ में आ गई? अच्छा ठीक है। देखो अगर मैं सबका एल सी एम एटी बनाना चाहूँ, एटी, तो कैसे बनाऊंगा? ई का सिक्स अपॉन सिक्सटीन है, इसको फाइव में कन्वर्ट करो, फाइव से मल्टीप्लाई करो, thirty upon eighty, all right. और फोर अपॉन ट्वेंटी है इसका, इसको फोर से मल्टीप्लाई करो तो ये कितना आ जाएगा? Sixteen upon eighty. तो न्यू पी एस आर कितनी आ रही है? Sixteen thirty thirty four, sixteen thirty thirty four. ओ हो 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 हो, राइट, मज़ा आया। ठीक है, फटाफट से इसको थोड़ा सा हटा देते हैं और आते हैं अपने सेकंड एम सी क्यू पे। ठीक है, हो गई ना प्रैक्टिस, रिवीजन हो गई। देखो ऐसे ही सारे एमसीक्यूज में रिवीजन हो जाएगी। सेकंड देखो, देखो जी एच और आई पार्टनर्स हैं, sharing profit and losses in the ratio of three is to one is to one. All right, G sacrifices one third of his share, okay, H sacrifices one upon two of his share in favour of I, what will be the sacrificing ratio. अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये फर्स्ट एमसीक्यू से अलग कैसे है? क्योंकि यहाँ पे आपसे पूछी गई है सेक्रीफाइसिंग रेशियो। देखो जी ने कितना सेक्रीफाइस किया वो निकालें। जी ने सेक्रीफाइस किया one third of his share, one third, उसका शेयर कितना है? Three fifth. Okay, तो ये मैं कितना लिख सकता हूँ? थ्री अपॉन फिफ्टीन या वन अपॉन फाइव, बाद में काट देंगे, ठीक है। एच का सेक्रीफाइस कितना है? One upon two of his share, उसका शेयर कितना है? वन अपॉन फाइव, तो ये आपका कितना आ गया? One upon ten. तो जी ने सेक्रीफाइस किया थ्री अपॉन फिफ्टीन, इसने वन अपॉन टेन, ठीक है। सेम डिनोमिनेटर करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इसको लिख सकता हूँ थ्री अपॉन फिफ्टीन को मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन फाइव लिख सकता हूँ, और मैं इसको फिर टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो two upon ten, ten ten हो गया, तो sacrificing ratio is two is to one, बस सिंपल। अब यहाँ पे टू is to one आपको कहीं ऑप्शन दिख नहीं रहा। देखो जो पहला ऑप्शन है सिक्स is to three, इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूँगा तो टू is to one ही आएगा, कॉमन फैक्टर है थ्री, थ्री टू ज़ा थ्री वन ज़ा, तो ये कितना आ गया टू is to one या सिक्स is to three, एक ही बात है। बात समझ में आई? तो आपने पहले क्या निकाला, जी का सेक्रीफाइसिंग शेयर निकाल लिया, ठीक है। One third of his share, उसका शेयर थ्री फिफ्थ था, उसका one third three upon fifteen, या इसको और सिंप्लीफाई करूंगा तो वन अपॉन फाइव, ठीक है। एच ने सेक्रीफाइस किया half of his share, one upon two multiply one by five, one upon ten. Denominator same किया, आपको पता है रेशियो में एक्सप्रेस करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको डिनोमिनेटर सेम करना है। अब इसका डिनोमिनेटर टेन था, इसका फाइव, तो आप तो आपने टू से मल्टीप्लाई किया और टेन आ गया, तो two is to one is the answer या six is to three is the answer. समझ में आ गया? देखो फटाफट से थर्ड, तो रेशियोज की प्रैक्टिस हो गई। थर्ड पे आते हैं। P and Q, they were partners sharing profit and losses in the ratio of three is to two. They decided that with effect from first January two thousand nineteen, they would share profits and losses in the ratio of five is to three. तो P S R change हुआ, गुडविल आपको दे रखी है वन ट्वेंटी एट की, आपको गुडविल की एंट्री करनी है। आपको पता है गुडविल की एंट्री करने के लिए आपको क्या चाहिए, सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग। तो देखते हैं कौन सेक्रीफाइस कर रहा है, कौन गेन कर रहा है। अगर मैं P की बात करता हूँ तो P का ओल्ड कितना है थ्री अपॉन फाइव, न्यू कितना है फाइव अपॉन एट। आपको पता है सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला क्या है, old share minus new share. Old is three upon five, new is five upon eight. L C M लिया आपने फोर्टी, बिल्कुल सही, five eight three twenty four, Minus eight five twenty five, ओ नेगेटिव में आ रहा है, माइनस वन अपॉन फोर्टी, इसका मतलब पी क्या कर रहा है, पी गेन कर रहा है, पी गेन कर रहा है। उसके बाद आते हैं किस पे, क्यू पे। क्यू की अगर मैं बात करता हूँ तो इसका ओल्ड शेयर है टू अपॉन फाइव, न्यू कितना है, new is three upon eight, new is three upon eight, L C M आ गया forty, five eight two sixteen minus eight five three fifteen, one upon forty. तो ये आपको साफ साफ दिख रहा है दोस्तों कि क्यू ने वन अपॉन फोर्टी सेक्रीफाइस किया और पी ने वन अपॉन फोर्टी गेन किया। तो एंट्री क्या होगी, gaining to sacrificing, P's capital account debit to Q's capital account. Debit कौन होता है, गेनिंग पार्टनर, मतलब पी डेबिट होगा, पी आपका डेबिट होगा और क्यू क्रेडिट होगा। कितने से, one upon forty multiply by one twenty eight, जितनी भी गुडविल होती है, ये पता है ना आपको, हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया है। One twenty eight thousand divide by forty, तो thirty two hundred, thirty two hundred से पी डेबिट होना चाहिए, डेबिट बी, ये रहा ये रहा ये रहा। तो हमारा आंसर है option number D, debit P by thirty two hundred and Q credit करना है थर्टी टू हंड्रेड से। समझ में आ गया, राइट, ठीक है। फोर्थ पे आते हैं, देखो A B and C they are partner sharing profits in the ratio of one is to two is to three. Okay, on first April two thousand twenty one they decided to share the profits equally. A B और सी पार्टनर्स थे और फर्स्ट अप्रैल को उन्होंने बोला कि चलो इक्वल शेयर करेंगे। On the date there was a credit balance of rupees one twenty in the P N L account. सबसे पहली बात मुझे ये बताओ, अगर पी एन एल अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस है तो वो प्रॉफिट है या लॉस है? बोलो बोलो। नहीं नहीं बेटा, लॉस नहीं है, क्या है, profit. This is profit. Credit balance का मतलब क्या होता है, profit. And one eighty in the general reserve account, आपके जनरल रिजर्व में भी कितना है, वन एटी, ठीक है। Now the important thing देखो, इंस्टेड ऑफ क्लोजिंग, क्या लिखा हुआ है, instead of closing the general reserve account and P N L account, it is decided to record an adjustment entry for the same. क्या बोला गया कि भाई पार्टनर्स ने क्या डिसाइड किया, पार्टनर्स ने डिसाइड किया कि सुनो, हम इस रिजर्व को नहीं बांटना चाहते, प्रॉफिट को नहीं बांटना चाहते, हम इसको बुक्स में ही मेंटेन रखेंगे और इसी के लिए आपको क्या पास करनी होती है, एडजस्टमेंट एंट्री। और एडजस्टमेंट एंट्री का मतलब आपको पता ही है, gaining partners capital account debit to sacrificing partner. ये सारी चीज़ें हमने बहुत डिटेल में अपनी कॉन्सेप्चुअल वीडियोस में डिस्कस करी है, पता है आपको, अगर मुझे स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा। Gaining to sacrificing is the answer, gaining partners to sacrificing partner. आपको पहले ये निकालना होगा कि भाई कौन गेन कर रहा है, कौन सेक्रीफाइस कर रहा है। तीन पार्टनर्स है, चलो निकालते हैं। देखो ध्यान से, अगर मैं ए की बात करता हूँ, ओल्ड कितना था वन अपॉन सिक्स, न्यू कितना one upon three. One upon three क्यों, तीन पार्टनर्स है ना, तीनों का इक्वल इक्वल शेयर है, one upon three one upon three, ठीक है। एल सी एम आ गया six, one minus two O minus one upon six, तो ये क्या है, gain, A is gaining. Okay, B की बात करते हैं, टू अपॉन सिक्स पुराना और वन अपॉन थ्री। अब देखो टू अपॉन सिक्स को मैं वन अपॉन थ्री भी बोल सकता हूँ, तो ये तो जीरो आ जाएगा, ना तो ये गेन कर रहा है ना ही ये सेक्रीफाइस कर रहा है, right. Two upon six is one upon three, तो one upon three minus one upon three zero. C की बात करते हैं, सी का पहले शेयर कितना था थ्री अपॉन सिक्स, न्यू कितना है one upon three, L C M लिया आपने six, three minus two one upon six sacrifice.
One upon six sacrifice, इसका मतलब सी सेक्रीफाइस कर रहा है और ए गेन कर रहा है। इतनी बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। अब गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, इसके बाद जो हमारा सेकंड स्टेप होता है वो होता है नेट इफेक्ट निकालना। क्या निकालना? Net effect. Net effect का मतलब क्या है? टोटल अमाउंट जो पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट होनी थी। Yes no. अब प्रॉफिट एंड लॉस का पॉजिटिव बैलेंस है तो one lakh twenty thousand partners में डिस्ट्रीब्यूट होनी थी, राइट, ठीक है। प्लस रिजर्व्स डिस्ट्रीब्यूट होने थे वन एटी के, तो टोटल अमाउंट पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट होनी थी थ्री लाख रुपीज़। कितनी? थ्री लाख रुपीज़, बिल्कुल सही बात है, थ्री लाख रुपीज़ पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट होने थे, राइट right, लेकिन अब आपको नहीं करना है। आपने क्या बोला? Instead of closing the general reserve account, आपको जनरल रिजर्व का अकाउंट क्लोज नहीं करना। क्लोज का मतलब क्या होता है? डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना। जब आप डिस्ट्रीब्यूट करते हो तभी तो अकाउंट क्लोज होता है, बात समझ रहे हो? अगर आप क्लोज नहीं कर रहे तो डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रहे। तो थ्री लाख रुपीज़ क्योंकि आप डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रहे तो उसकी आप एक एडजस्टमेंट एंट्री रिकॉर्ड करते हो। इसके पूरे की कहानी, पूरी कहानी हमने कॉन्सेप्चुअल वीडियो में डिस्कस की थी कि भाई गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग क्यों होता है, राइट, आप वो जाके देख सकते हो। अब गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग में करना है, ए जो है वो गेन कर रहा है तो ए का कैपिटल अकाउंट आप डेबिट करोगे कितने से? One upon six of three lakh fifty thousand से, और सी को करोगे क्रेडिट फिफ्टी थाउजेंड से, राइट। देखो ए डेबिट सी क्रेडिट दिख रहा है कहीं पे, ए डेबिट ये रहा, ये रहा option number C, debit A by fifty thousand, credit C by fifty thousand, answer is option number C, right. हो गई रिवीजन, बस तभी तो एम सी क्यू करने का बहुत फायदा होता है। देखो फटाफट से नेक्स्ट एम सी क्यू देखो, M C Q number five, X, Y और Z who are sharing profits in the ratio of five is to three is to two decide to share future profits in the ratio of two is to three is to five. Okay, with effect from first April two thousand twenty-one. Workmen compensation reserve दे रखा है वन ट्वेंटी का, तो यहाँ पे वर्कमैन कॉम्पेंसेशन का कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाएगा। देखो उसके बाद आपको दिया वर्कमैन कॉम्पेंसेशन क्लेम कितने का, वन फिफ्टी का। What would be the effect of the above transaction on Y's capital account. तो आपको क्या बोला, देखो पीएसआर चेंज हो रहा है और जब पीएसआर चेंज हो रहा है उस टाइम पे रिजर्व कितना है, वर्कमैन कॉम्पेंसेशन रिजर्व कितना है आपका है one twenty, one lakh twenty. अब वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का मतलब क्या है कि आपने ये एस्टिमेट किया था कि भाई वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक का क्लेम आ सकता है, लेकिन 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 क्लेम एक्चुअली में वन फिफ्टी का आ गया। कितने का आ गया, वन फिफ्टी का, थर्टी थाउजेंड का ज़्यादा आ गया। तो पहली एंट्री आप क्या रिकॉर्ड करते हो, देखो पहली एंट्री आप रिकॉर्ड करते हो वर्कमैन कॉम्पेंसेशन रिजर्व डेबिट। कितने से डेबिट करते हो आप, डेबिट करते हो वन ट्वेंटी से। भाई जितना आपके पास रिजर्व था वो सारा यूज़ कर लोगे, राइट। आपका क्लेम कितना है, क्लेम आपकी लाइबिलिटी होती है तो वो होती है क्रेडिट, क्लेम है वन फिफ्टी का। तो जो थर्टी थाउजेंड एडिशनल अमाउंट आ रहा है वो एक्चुअली में आपका एडिशनल एक्सपेंस हो गया, एडिशनल लॉस हो गया, और वो आप कहाँ डालते हो, रीवैल्यूएशन अकाउंट में। रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट कितने से, थर्टी थाउजेंड से। बात समझ में आ गई। तो थर्टी थाउजेंड का लॉस हो गया। अब जो ये थर्टी थाउजेंड का एक्सपेंस है या लॉस जो भी बोल लो, ये पार्टनर्स में शेयर होगा। भाई रिवैल्यूएशन का जो भी प्रॉफिट या लॉस होता है वो पार्टनर्स में शेयर होता है। लॉस है तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट क्या होंगे, डेबिट। अब आपसे सिर्फ वाई का पूछा गया है तो वाई का कैपिटल अकाउंट क्या होगा, डेबिट होगा।
बिल्कुल वाई की रेशियो क्या है, पुरानी रेशियो। ये सब कुछ पीएसआर चेंज होने से पहले होता है। पुरानी रेशियो कितनी है, थ्री अपॉन टेन, तो three upon ten multiply by thirty thousand, right. तो ये आपका आ रहा है नाइन थाउजेंड, तो answer is debited by nine thousand. बात समझ में आ गई कि भाई जो वाई का कैपिटल अकाउंट है वो डेबिट होना है। सारे पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट आप डेबिट करोगे कौन सी रेशियो में, five is to three is to two. लेकिन क्योंकि क्वेश्चन में सिर्फ वाई का पूछा गया था तो हमने वाई का निकाल दिया सिर्फ। क्यों एक्स्ट्रा मेहनत करनी है भाई, क्यों टाइम वेस्ट करना है। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो सिक्स्थ एमसीक्यू क्या है, A B and C who are presently sharing profits and losses in the ratio five is to three is to two decide to share future profits two is to three is to five में। अब कॉन्सेप्ट किसका आ गया, I F R का आ गया, वो भी रिवाइज हो जाएगा। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व कितने का है, ट्वेंटी थाउजेंड का, ठीक है। Was appearing at the time of change in P S R, twenty thousand का I F R था, कोई दिक्कत नहीं है। व्हेन, अब यहाँ से पढ़ो, इन्वेस्टमेंट जिसकी market value ninety five thousand की थी appears in the book at one lakh. इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि आपने इन्वेस्टमेंट खरीदी थी वन लाख रुपीज़ की, कितने की, वन लाख की, लेकिन उसकी आज मार्केट वैल्यू कितनी है, नाइन्टी फाइव, ठीक है। Effect of the above transaction on C's capital account, C's के कैपिटल अकाउंट में इसका क्या इफेक्ट आएगा। देखो मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनो, आपने I F R कितना बना रखा है, ट्वेंटी थाउजेंड का। इस ट्वेंटी थाउजेंड का मतलब क्या होता है दोस्तों कि आपने पहले ही एस्टिमेट कर लिया था, आपको पहले से ही लग रहा था कि आपकी इन्वेस्टमेंट की मार्केट वैल्यू ट्वेंटी थाउजेंड गिर सकती है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ तक गिर सकती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या, आपकी बुक वैल्यू कितनी है, बुक वैल्यू मतलब जो बैलेंस शीट में आ रही है, बुक वैल्यू है वन लाख, बिल्कुल सही, और मार्केट वैल्यू है ninety five thousand. This means कि आपकी वैल्यू गिरी है कितने से, फाइव थाउजेंड से। कितने से, फाइव थाउजेंड से। इन्वेस्टमेंट कितनी गिरी, फाइव थाउजेंड से। तो एंट्री क्या होती है, आप जो भी रिजर्व आपने बनाया है वो पूरा का पूरा यूज़ करते हो ट्वेंटी थाउजेंड। ट्वेंटी में से फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू गिरी है उसके लिए यूज़ करोगे तो to investment, to investment five thousand, correct. लेकिन अब जो बाकी फिफ्टीन थाउजेंड बच गया उसका क्या करेंगे सर, वो पार्टनर्स में बांट दोगे, उसका तो कोई काम ही नहीं है ना, अब वो तो फ्री रिजर्व्स है। क्या है, फ्री। तो जितने भी पार्टनर्स हैं ए बी और सी, ए बी और सी, सब में बांट दोगे कौन सी रेशियो में, five is to three is to two. कितना बचा आपके पास, फिफ्टीन थाउजेंड। देखो अब मुझसे क्योंकि क्या पूछा गया, सिर्फ सी का, तो मैं सिर्फ सी का निकाल लेता हूँ। सी को कितना अमाउंट मिलेगा, फिफ्टीन थाउजेंड बच गया, इसका रेशियो है two upon ten, two upon ten तो थ्री थाउजेंड। तो देखो पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट, तो credited by three thousand rupees. बात समझ में आ गई, I hope आपको समझ में आ गया होगा, राइट। देखो फटाफट से नेक्स्ट एमसीक्यू। अब देखो सेवन्थ एमसीक्यू क्या है, Arun and Vijay they are partners sharing profit and losses in the ratio five is to one, ठीक है। There is a machinery of book value rupees forty thousand, forty thousand rupees की क्या है आपकी बुक वैल्यू, ठीक है। If the value of machinery is under valued by twenty percent, क्या बोला गया, if the value of machinery is under valued by twenty percent, आपकी मशीनरी की जो वैल्यू है वो ऑलरेडी ट्वेंटी परसेंट से कम है, then what value will machinery be shown in the new balance sheet. अब मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनो, ये एडजस्टमेंट मैंने अलग से बहुत ही अलग से वीडियो में, रीवैल्यूएशन वाली वीडियो में समझाई भी हुई है, अंडर वैल्यूएशन और ओवर वैल्यूएशन। अब इसका मतलब क्या है, आपको जो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ की वैल्यू दे रखी है, अभी जो आपके पास फोर्टी थाउजेंड की वैल्यू है वो वैल्यू एक्चुअली ओरिजिनल वैल्यू से ट्वेंटी परसेंट कम है। जो भी ओरिजिनल वैल्यू थी, मान लो अगर ओरिजिनल वैल्यू सौ रुपये थी, ठीक है, तो आपने hundred rupees minus twenty, twenty percent कम दिखा के एट्टी रुपीज़ दिखा रखा है। तो ये एट्टी है जो बैलेंस शीट में आ रहे हैं, एटी जो बैलेंस शीट में आ रहे हैं। अब मेजॉरिटी बच्चे गलती क्या करते हैं, गलती करते हैं कि इस एटी का ट्वेंटी परसेंट निकाल लेते हैं। बेटा एटी का ट्वेंटी परसेंट तो सिक्सटीन होगा, क्या आपकी वैल्यू सिक्सटीन रुपीज़ से कम है? नहीं, ट्वेंटी से कम है। कितने से कम है? ट्वेंटी से। दोबारा सुनो मेरी बात, जो ये आपको फोर्टी थाउजेंड दे रखे हैं, this forty thousand is after under valuing twenty percent. मतलब सौ रुपये की अगर मशीनरी थी तो ट्वेंटी रुपीज़ कम करने के बाद जो वैल्यू है that is forty thousand. देखो क्या लिखा है, if the value is under valued, अभी ऑलरेडी वो अंडर वैल्यूड है। तो इन क्वेश्चंस को कैसे करते हैं, दो तरीके होते हैं इन क्वेश्चंस को करने के। पहला पहला मान लो कि ओरिजिनल वैल्यू जो थी वो थी एक्स, राइट। आपने जो ओरिजिनल वैल्यू थी इसका ट्वेंटी परसेंट कम दिखाया तो minus twenty percent of x, और वो वैल्यू कितनी आ रही है फोर्टी थाउजेंड। तो इस इक्वेशन से आप क्या करते हो, इस इक्वेशन से आप x की वैल्यू निकाल लेते हो। अगर आप निकालोगे तो ये आएगा x minus x upon five is equals to forty thousand, ठीक है। तो ये आ जाएगा four x is equals to two lakh, five में वहाँ ले गया, ठीक है। तो x की वैल्यू आ रही है फिफ्टी थाउजेंड, सबने निकाल ली। तो ओरिजिनल वैल्यू एक्चुअली में फिफ्टी थाउजेंड थी, आपने कितने से दिखाई है फोर्टी से। तो आप क्या करोगे, मशीनरी की वैल्यू टेन थाउजेंड से बढ़ा दोगे। आपने पहली बात तो पूछा क्या है, न्यू बैलेंस शीट में कितने से वैल्यू आएगी, फिफ्टी थाउजेंड। सही वैल्यू क्या है, फिफ्टी थाउजेंड। बात समझ में आई। दूसरा तरीका क्या होता है, जिनके पास मैथ्स है वो शायद ये समझ जाएंगे। देखो आपको पता है जो एक्चुअल वैल्यू है, ओरिजिनल वैल्यू, वो है हंड्रेड, ठीक है। आपने ट्वेंटी परसेंट से कम दिखाई तो इसीलिए जो आपके पास वैल्यू आ रही है वो एट्टी परसेंट है। Eighty percent, this forty thousand is eighty percent, eighty percent of original value, eighty percent of the original value. तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, forty thousand divided by eighty percent divided by eighty multiply by hundred, कितना आ गया फिफ्टी थाउजेंड, सिंपल, राइट। जिनके पास मैथ्स है वो समझ जाएंगे, नहीं है समझ नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, एक्स वाले से कर लो, ठीक है। आंसर क्या आ गया फिफ्टी थाउजेंड। लेकिन इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझ लेना इसको। नहीं समझ में आए तो डिटेल्ड वीडियो देख लो, नहीं तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। आओ फटाफट से एट्थ एट्थ एम सी क्यू पे देखते हैं। If the P S R changes, the sacrificing ratio is determined so that dash partner compensates the dash partner. कौन सा पार्टनर किसको कॉम्पेंसेट करता है? Gaining partner.
Gaining partner compensates the sacrificing partner, answer is option number B. Simple से एमसीक्यू था लेकिन आ सकता है, ऑफकोर्स आ सकता है। नाइन्थ आते हैं अब, नाइन्थ है इंपॉर्टेंट, नाइन्थ को ज़रा ध्यान से देखते हैं कि due to change in profit sharing ratio, okay, Pinku का गेन आ रहा है वन अपॉन सिक्स, आपको गेन निकाल के दे दिया, कितने अच्छे लोग हैं। पिंकी का सेक्रीफाइस आ रहा है वन अपॉन सिक्स, ठीक है। They decided to record the following revaluation without affecting the book value. क्या लिखा है? Without affecting the book value, मतलब कि जो आपकी बुक वैल्यू आ रही है उसको चेंज ही नहीं करना, मतलब आप अपने एसेट्स को मार्केट वैल्यू पे रिकॉर्ड ही नहीं कर रहे हो, रिवाइज्ड वैल्यू पे रिकॉर्ड ही नहीं कर रहे हो। जब आपको रिकॉर्ड नहीं करना होता तो अगेन क्या रिकॉर्ड होती है? Adjustment entry. Adjustment entry, इसको करने का तरीका क्या था? सबसे पहले आपको गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग निकालना था जो आपने निकाल लिया। सेकंड निकालना होता है आपको नेट इफेक्ट। क्या निकालना होता है? Net effect. Net effect का कुछ मतलब नहीं है, सेम जो आपका रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट लॉस होता है। अब जैसे बिल्डिंग है, बिल्डिंग आपकी देखो इंक्रीज हो रही है, तो इंक्रीज इन बिल्डिंग कितने से? फिफ्टी थाउजेंड से। अब देखो जब भी बिल्डिंग इंक्रीज होगी तो आपके लिए तो प्रॉफिट है ना भाई, एसेट इंक्रीज हो रहा है तो पॉजिटिव आएगा। मशीनरी वन फिफ्टी से वन फोर्टी डिक्रीज हो गई, decrease in machinery ten thousand से लॉस है, एसेट की वैल्यू कम हो रही है, बिल्कुल सही। ट्रेड क्रेडिटर्स लाइबिलिटी फिफ्टी से फोर्टी फाइव, लाइबिलिटी कम हो रही है, प्रॉफिट है। डिक्रीज इन क्रेडिटर्स प्रॉफिट है, प्रॉफिट कितने का? फाइव थाउजेंड का, करेक्ट है। आउटस्टैंडिंग रेंट फोर्टी फाइव से सिक्सटी, आउटस्टैंडिंग रेंट भी लाइबिलिटी है, इंक्रीज हो रही है तो ये तो लॉस है। इंक्रीज इन आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितना? फिफ्टीन थाउजेंड नेगेटिव। अब आप क्या निकालोगे? Net effect. तो बेसिकली है क्या? रिवैल्यूएशन का profit loss, fifty minus ten forty, forty plus five forty five minus fifteen thirty thousand, कितना आ रहा है? थर्टी थाउजेंड आपका क्या आ रहा है? Net effect. अब इस थर्टी थाउजेंड की आपको एंट्री पास करनी होती है गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। गेनिंग क्या है आपका? पिंकू, तो पिंकू का क्या होगा? Debit, one upon six of thirty thousand, five thousand से डेबिट और ये फाइव थाउजेंड से क्रेडिट। बात समझ में आ गई? पिंकू को डेबिट करना है भाई, ये रहा option number B, Pinku debit और Pinky credit with five thousand rupees. Clear है? ठीक है, रिवाइज हो गया। ओके, सो देखो last M C Q, M C Q number ten, जरा इसको जरा ध्यान से देखते हैं कि A B and C they are partner sharing profit and losses in the ratio three to one. A sacrifices one fifth of his share, okay, B sacrifices one fifth from his share, of और फ्रॉम दोनों दे रखे हैं। What will be the new P S R? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे ए ने कितना सेक्रीफाइस किया। ए सेक्रीफाइसिंग शेयर, आपको बोला one fifth of his share, one fifth multiply by of is three upon six, तो three upon thirty, A sacrifice three upon thirty. तो अगर मुझे ए का न्यू शेयर निकालना है, साथ साथ निकाल लेते हैं। ए का न्यू शेयर कैसे निकालते हैं? पहले कितना था? Three upon six, old ratio कितनी है? थ्री शुरू टू वन, तो शेयर कितना हो गया? Three upon six minus three upon thirty.
आपने क्या लिया, एल सी एम ले लिया थर्टी का, ठीक है, six five three fifteen minus three twelve upon thirty. So twelve upon thirty आपका क्या आ गया, आपका आ गया ए का शेयर, ठीक है, कोई गल नहीं। बी पे आते हैं। अब देखो बी का दे रखा है sacrifices one fifth from his share, अपने शेयर में से वन फिफ्थ सेक्रीफाइस किया तो उसका सेक्रीफाइसिंग शेयर ही वन फिफ्थ है, राइट। और फ्रॉम they रखा है, ऑफ नहीं है, फ्रॉम होता है तो डायरेक्टली माइनस होता है। Two upon six minus one upon five, again L C M is thirty, six five two ten minus six four upon thirty, four upon thirty is the new B's share, ठीक है। सी का शेयर कैसे आएगा, पहले कितना वन अपॉन सिक्स, ए से कितना लिया, सी का पहले कितना वन अपॉन सिक्स, ए से उसने लिया three upon thirty, three upon thirty, B से कितना लिया one upon five, directly one upon five लिया, ठीक है। एल सी एम लेंगे इसका, एल सी एम इसका भी थर्टी आने वाला है, thirty is the L C M, six five plus three plus six कितना आ रहा है fourteen upon thirty. So new ratio कितनी आ रही है twelve is to four is to fourteen, और इसको और सिंप्लीफाई करें टू से कट हो जाएगा six is to two is to seven and that is option number C, right, ठीक है। तो ये थे आज के Change in PSR के कुछ एमसीक्यूज। अभी तो बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, अभी तो शुरुआत हुई है, बट I hope आपका change in PSR revise हुआ होगा, ठीक है, आपको मज़ा आया होगा। और अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, थोड़ा अच्छा लगता है और मैं समझ जाऊँगा कि हाँ आपको एमसीक्यूज़ करने में मज़ा भी आ रहा है, चैप्टर्स जो आपने पढ़े थे वो आपको याद भी थे, रिकॉल भी हो गया, रिवीजन भी हो गई। कमेंट सेक्शन में आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो, आपको कुछ भी कहना आप कह सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Admission of a partner start हो चुका है, एडमिशन ऑफ अ पार्टनर की सेकेंड वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।